Hello friends, welcome to my channel Neha ki cooking. Friends, आज हमारे किचन में बनने जा रहा है पालक का पकौड़ा। तो पालक का पकौड़ा हमारा जो आज की ये रेसिपी है वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी है। चलिए अब आज आपको अपने वीडियो में आगे बताते हैं कि हम पालक की पकौड़ी किस तरीके से बनाएँ ताकि वो एकदम क्रिस्पी और एकदम टेस्टी बने। तो हमारी जो ये पालक का पकौड़ा है उसको बनाने के लिए हमने एक कटोरी, बड़ी वाली कटोरी से भर के पालक ले लिया है और मीडियम साइज़ के दो प्याज को काटा है और उसमें डालने के लिए हमने आधा चम्मच हल्दी पाउडर और दो पिंच हींग और कुछ हरी मिर्च वो अपने स्वाद के अनुसार ले लें और थोड़ा सा जीरा है और हमने साबुत जीरा और साबुत जो है कि जवाइन ली है और थोड़ा सा इसमें हमने धनिया पाउडर ले लिया है। तो हम इन सबको उसमें ऐड करेंगे। तो हम एक बड़ा सा बर्तन ले लेते हैं और इसमें हम जो हमने पालक के पत्ते को काट करके ले लिया है उसको डालेंगे और प्याज को भी हम इसमें डालेंगे। आप चाहें तो इसमें आलू आलू के पीसेस भी छोटे छोटे करके डाल सकते हैं। फिर उसमें हम सूखे मसाले हैं उसको डालेंगे और जो हमारे पास जवाइन है हम उसको थोड़ा सा हाथों से मसल के इसमें ऐड करेंगे। हरी मिर्च आप अपने स्वाद के अनुसार ले सकते हैं, ज़्यादा या कम। फिर हम इसमें सभी मसालों को ऐड करने के बाद हम इसको अच्छी तरीके से इसमें हम अपने स्वाद के अनुसार नमक भी ऐड करेंगे। फिर इसके बाद हमें बिना पानी डाले इसको चम्मच की मदद से अच्छी तरीके से चला के मिलाना है। और हाँ, हमारा जो बेसन है उसको हम ज़्यादा नहीं डालेंगे, हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके बेसन डालेंगे, क्योंकि अगर हम बेसन ज़्यादा डाल देंगे तो इसमें बेसन की मात्रा अधिक हो जाएगी, तभी ये पकौड़ी अच्छी नहीं लगेगी। और अगर बेसन की मात्रा कम रहेगी तो ये अच्छे नहीं बनेंगे, क्योंकि इसमें ये, ये मतलब उसका शेप अच्छा से नहीं आएगा। तो हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके बेसन ऐड कर रहे हैं। यहाँ पे हमने एक कटोरी बेसन का इस्तेमाल किया है। एक कटोरी बेसन डालने के बाद हमारी जो ये पकौड़े का अच्छा सा बन गया है। तो हम इधर कढ़ाई को रख देते हैं गरम होने के लिए और जब हमारा कढ़ाई गरम हो जाए तब हम इसमें तेल डालेंगे और तेल को भी हम थोड़ी देर गरम होने देते हैं। हम थोड़ा सा चेक कर लेंगे कि तेल गरम हो गया है। उसके बाद हम इसमें पकौड़े डालते जाएंगे और आप अपने हिसाब से छोटे या बड़े शेप के पकौड़े डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे मीडियम साइज़ का शेप दिया है। इससे पकौड़े एकदम क्रिस्पी और एकदम अच्छी तरीके से बनते हैं। तो हमारा जो पकौड़ा है हमने इसको तलने के लिए कढ़ाई में डाल दिया है।
हमारा पकौड़ा जब एकदम अच्छी तरीके से पक जाए, हम इसको चलाते हुए पकाएंगे और जित, जितना एक कढ़ाई में हो सके हम उतना इसमें डालेंगे। हमने इसको दो से तीन बैच में इसको तला है। तो यहाँ पे हम इस तरीके से अच्छे से इसको उलट पलट कर चलाएंगे ताकि ये दोनों तरीके तरफ से अच्छे से सिक जाए। तो हमारा पकौड़ा जो है अच्छी तरीके से हम, हमने इसको तल दिया है। जब तक हमें इसको तलना है, जब तक ये अच्छा सा क्रिस्पी सा और अच्छा सा कलर नहीं आ जाता तब तक हमें इसको तलना है। हम थोड़ी देर तक तलने के बाद ही देखेंगे कि इसमें जो कलर है वो एकदम अच्छी तरीके से आ गया है। और ये पालक का पकौड़ा बनाते समय आपको इसमें नमक की मात्रा थोड़ी सी कम ही रखनी है, क्योंकि ये जो पालक है इसमें थोड़ा सा नमक ज़्यादा हो जाता है, तो हमें इसमें थोड़ा सा नमक कम ही रखना है। ये खाने में तभी जाके टेस्टी लगते हैं। तो हमारा जो पकौड़ा है वो अच्छा सा कलर आ गया है और एकदम क्रिस्पी हो गया है। तो हमने इसको एक प्लेट में निकाल दिया है और इसमें हम दूसरा बैच डालेंगे। और दूसरा बैच डालने के बाद भी हम हम इसको अच्छी तरीके से पहले तल लेंगे। हमने अपने चैनल पे पालक के पत्ते की साबुत पत्ते की भी मतलब वीडियो डाली है। अगर आपको वो पालक के पत्तों की मतलब वीडियो देखनी है तो आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं। वो भी बहुत ज़्यादा अच्छी बनी थी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और क्रिस्पी बनी थी। पालक के जब आपके पास ताज़े पालक और मीडियम साइज़ के पालक जब भी आए तब आप पालक के उस तरीके से पकौड़े बनाएं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेंगे और थोड़ा सा अलग भी होता है। घर में इस तरीके से पकौड़े खा के अगर आप बोर हो चुके हैं तो आप उस तरीके से भी पा, पालक के पत्तों के।